अनरियलाइज रेंट का क्या रोल होगा, बच्चे का पूछना है रमन का। तो अभी अनरियलाइज रेंट आज, आज अभी अभी एक घंटे का इंतजार करिए, आपको सारा पता चल जाएगा धीरे धीरे। अनरियलाइज रेंट इसके बाद हम करने वाले हैं, ठीक है ना। एक और सवाल आपके सामने कर लिया जाए, क्योंकि जब तक हमें कुछ सवालों से बिल्कुल पक्का नहीं हो जाता इंटरेस्ट वाले पॉइंट में, मैं ज्यादा से ज्यादा सवाल, आप देख रहे हो ये सारे एग्जाम में आए हुए हैं, और house property में एग्जामिनर सोचता है क्या दूं बच्चों को करने के लिए, क्या दूं बच्चों को करने के लिए जिससे कि सवाल रुक जाए, तो बस एक ही चीज नजर आता है उनको, इंटरेस्ट। इसलिए हर सवाल में वो घुमा फिरा के इंटरेस्ट देगा। चलिए सर आ जाते हैं। कहता है मिस्टर एक्स है on a house municipal value 75, rent fair rent 90 का, during the year previous year use on residence, जून के लिए ये खुद रहता है, let out for residential purpose जुलाई से। यानी सर ये कॉन्सेप्ट कुछ कुछ याद आ रहा होगा आपको। बोलता है जून तक हम खुद रह लेते हैं, बाकी हम क्या दे देते हैं रेंट पे। तो कौन सा वाला केस याद आया हमने करा था, पार्टली सेल्फ ऑक्यूपाइड और partly let out on the basis of time. Time में कुछ चीजें डिवाइड नहीं होता, जब एरिया होता है तो सब चीजों को डिवाइड करते हैं। सर आगे कहता है क्वेश्चन में ही incurred the following expense in respect of house. बोलता है म्युनिसिपल टैक्सेस, ठीक है सर, फायर इंश्योरेंस बस किसी काम का नहीं, रिपेयर किसी काम का नहीं। मुद्दे की बात आ गई लोन। कहता है लोन टेकन फर्स्ट अप्रैल 2017 को लिया गया, कंस्ट्रक्शन हाउस कंप्लीटेड हो गया 19 में जाके सर। उसके बाद कहता है no part loan has been repaid, अभी तक नहीं पेड किया। Find out the income from house property. तो देखो कितना आसान सवाल, ये भी पेपर में आया हुआ है। तो एमवी सर क्वेश्चन में एमवी कितना दे रखा है, 75,000। सर क्वेश्चन में एफआर भी दे रखा है 90,000 रुपए। मैंने फॉर्मेट लगता है ज्यादा बड़ा बना लिया। स्टैंडर्ड रेंट नॉट एप्लीकेबल, आपको पता है सर एक्सपेक्टेड रेंट आ जाएगा कितने का, 90,000 रुपए का। Sir A triple R check कर लेंगे। सर ए ट्रिपल आर कितने का किराए पे दिया इसने, 8,000 या 9,000, 8,000। 8,000 के हिसाब से कहता है सर मैं खुद रह रहा हूं इसमें, और कब से कब तक रहता हूं मैं, जून तक, यानी अप्रैल मई और जून, बाकी 9 महीने तक यहां पे था, तो कितने आ जाएंगे, बहत्तर हजार रुपए। ठीक है सर। अब इसके बाद हमारा म्युनिसिपल टैक्स, अब जीएबी, जीएबी क्या आएगा इसमें बताइए? क्या यहाँ वैकेंसी का केस है क्या? नहीं है। वो वैकेंसी में हायर लोअर वाला कॉन्सेप्ट बदल जाता था। कई बार क्या ले लेते थे सर हम, वैकेंसी में हम ले लेते थे कई बार लोअर वाला केस, लेकिन आप ध्यान से देखेंगे that is not a vacancy, ये वैकेंसी का तो हमारा पार्ट है ही नहीं सर, ठीक है ना, हमारा वैकेंसी का पार्ट ये नहीं है। तो नॉर्मली हमारा दे रखा है यहाँ पे नौ महीने होंगे, आठ महीने होंगे, एक बार ये चेक करो। आठ हजार इंटू में नौ, नौ बनेंगे दस, कहता है on residence up to June, आठ ही बनेंगे, नहीं आठ कैसे बनेंगे भाई, आप तो कम कर रहे हो। एक मिनट चेक कर लेते हैं, मैंने क्वेश्चन में कुछ गलत तो नहीं टाइप किया है। नहीं ठीक है, ठीक है, नाइन मंथ बनेंगे। तो सर यहाँ पे देखा जाए तो ऐसे सिचुएशन में हमेशा हायर लेना, अगर वैकेंसी का केस होता है तब लोअर लेते हैं, और जो भी डिपेंड करता है, अगर वैकेंसी का केस नहीं है तो भैया हायर ही चलेगा, तो जीएवी हायर आ जाएगा नब्बे हजार। इन बातों को आपको ध्यान रखना है क्योंकि थोड़ा कंफ्यूजन करता है बच्चों को। तो मेरी पिछले वीडियो को और इस वाले वीडियो को बड़े ध्यान से देखोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। फिर माइनस में एमटी, सर एमटी कितने का है? एमटी नौ हजार का। कहाँ की चाबी मेरे पास नहीं है इसके। तो सर ये आ जाएगा, माइनस करें 81, ये क्या आ गया सर? एनएवी आ गया। माइनस करो 24A, फिर सर माइनस करो 24B। अब 24A कितना आएगा सर? 30% जो 24,300। अब सबसे मेन पार्ट जो एग्जामिनर जानना चाहता है और मैं भी चाहता हूं हर सवाल में ये पूछा जाए ताकि बच्चा कम से कम तो थोड़ा कंसंट्रेट होके पढ़े इस चैप्टर को। कहता है सर मैंने एक लोन लिया अप्रैल 17 में, कब लिया? एक चार दो हजार सत्रह में मैंने एक लोन ले लिया, कोई बात नहीं, कितने रुपए का लोन लिया ये मुद्दा है। सर इसने लोन ले लिया दो लाख रुपए का। सर दो लाख का लोन तो ले लिया, कहता है हाउस कंस्ट्रक्ट इकतीस पांच दो हजार उन्नीस। सर 2019 में हमारा घर बनके तैयार हो गया, कब? इकतीस पांच दो हजार उन्नीस। तो जिस साल घर बनके तैयार हुआ है वो वाला ईयर रहा होगा उन्नीस, यानी सर उन्नीस बीस में तो हमने क्लेम कर लिया होगा, उन्नीस बीस में हमने क्लेम कर लिया होगा। तो पीसीपी की अगर बात करें तो हमारा पीसीपी काउंटेबल जो होगा वो होगा इकतीस तीन दो हजार अठारह या उन्नीस, उन्नीस। यानी सर इसका मतलब यहां से लेके यहां तक का पीसीपी का पार्ट माना जाएगा। सर हमारा करंट ईयर क्या है? सर करंट ईयर उन्नीस बीस है जो कि चल ही रहा है, यही है उन्नीस बीस की बात कर रहे हैं। करंट ईयर में घर बना तो ये पीसीपी है, कितने महीने? सत्रह, करंट ईयर बीस, अच्छा हाँ करंट ईयर बीस इक्कीस होगा। ये हमारा करंट ईयर की अगर मैं बात करूं तो दैट इज करंट ईयर हमारा बीस और इक्कीस, ठीक है सर। यानी यहां के बाद तो हमने डिडक्शन लेना चालू किया होगा, इससे जस्ट बिफोर रहेगा। पहले ये बात आपको समझ में आया कि यहां से यहां काउंट करना है तो सत्रह से अठारह और अठारह से उन्नीस, यानी कितने महीने? अगेन चौबीस महीने। एग्जामिनर आपको आसान आसान सवाल दे रहा है चौबीस महीने देके। अब सर लोन कितने का है, फटाफट निकाल लो, दो लाख, और दो लाख पे कितने परसेंट? दस बटे में सौ, कितने? चौबीस बटे में बारह, कितने महीने? एक बटे में पांच, कितने आ गए सर? आठ हजार पीसीपी जिसका डिडक्शन मिलेगा, आठ हजार जमा प्लस, और सर करंट ईयर का भी तो लेंगे, करंट ईयर का कितना लेंगे सर? दो लाख पे सीधा सीधा दस परसेंट, दैट इज हमारा आ जाएगा बीस हजार। तो सर बीस हजार ये आ गया, अट्ठाईस हजार रुपए टोटल आ गया। सात सौ क्यों? अच्छा माइनस माइनस करके अट्ठाईस सात सौ, नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव। तो सर ये आ गया आई एच पी। किसी को दिक्कत? देखो दो सवाल कर लिए हमने फटाफट से, किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई परेशानी?